हरे कृष्णा। भगवान के विभिन्न प्रकार के अवतार की सीरीज में यह तीसरी वीडियो है हमारी। सर्वप्रथम हमने भगवान के युगा अवतार के बारे में जाना और फिर लास्ट वीडियो में हमने देखा कि कैसे भगवान श्री कृष्ण स्वयं को तीन विष्णुओं के रूप में विभक्त करते हैं। आज की वीडियो में हम भगवान के गुणा अवतार के बारे में जानेंगे। तो तीन प्रकार के गुण होते हैं, सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण। तो भगवान के सतोगुण के अधिष्ठाता के अवतार है Shri Vishnu. The predominating deity for the mode of goodness is Shri Vishnu. Shri Vishnu बहुत इंपॉर्टेंट काम या फिर डिपार्टमेंट संभालते हैं, that is maintenance का। तो ब्रह्मा जी जो क्रिएशन करते हैं उस क्रिएशन को मेंटेन करते हैं विष्णु जी, है ना। और ये बहुत डिफिकल्ट टास्क है। क्यों? जैसे कि फॉर एग्जाम्पल जिम जाना शुरू करना बहुत आसान है, है ना, और उसे छोड़ देना उससे भी ज़्यादा आसान है। But to maintain the regularity, to maintain the consistency, that's the most difficult part, है ना। क्योंकि वो कंसिस्टेंसी के लिए, रेगुलरिटी के लिए सतोगुण की आवश्यकता होती है और इस डिपार्टमेंट के हेड हैं श्री विष्णु। और लास्ट वीडियो में हमने देखा ही कि कैसे भगवान श्री कृष्ण स्वयं को तीन विष्णुओं के रूप में विस्तारित करते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो हम लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, जरूर चेक कीजिएगा, कुछ नया जानने को मिलेगा। तो भागवत महापुराण हमें बताती है कि भगवान श्री कृष्ण ब्रह्मा जी के रूप में रजोगुण का अवतार धारण करते हैं। इस क्रिएशन के लिए, फॉर द क्रिएशन, सृष्टि के लिए पैशन यानी कि रजोगुण की आवश्यकता पड़ती है। तो ब्रह्मा जी के माध्यम से भगवान यह कार्य संपन्न करते हैं और ब्रह्मा जी के रूप में स्वयं का ही विस्तार करते हैं। तीसरा अवतार गुणा अवतार में भगवान शिव जी के रूप में लेते हैं, जो कि तमोगुण के अधिष्ठाता हैं। चीजों को बिगाड़ने के लिए, संहार के लिए तमोगुण की आवश्यकता होती है। तो जब ये सृष्टि का विनाश करना होता है तो वह कार्य शिव जी द्वारा ही संपन्न किया जाता है। विनाश कार्य तमोगुण द्वारा ही हो सकता है, इसलिए भगवान के तमोगुण के अधिष्ठाता के अवतार हैं शिव जी। इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि शिव जी तमोगुण में रहते हैं, जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इसका मतलब सिर्फ यही है कि जो भी तामसिक कार्य संपन्न होंगे वो बिना शिव जी के अनुमति के हो ही नहीं सकते।
तो भागवत महापुराण के अनुसार ब्रह्मा, विष्णु और महेश भगवान के रजोगुण, सतोगुण और तमोगुण के अवतार हैं, जिन्हें गुणावतार कहा जाता है। आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी नॉलेज है इस टॉपिक के ऊपर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और एक हेल्दी डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। लाइक कीजिएगा if you like the video and subscribe कीजिएगा ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। हरे कृष्णा।